बस अब और अधिक नहीं सुना जाता अपनी मन माली को नियंतरण में रख अपनी इच्छा और कामना पड़ी नियंतरण रख जलगतर पारवती तिन माता के समान है उनके विशे में ऐसे विचार लाना घोर पाफ है उनके बस बस घुरू बस बहुत हुआ जिसे अपने पत्नी बनाना चाहता हूं तुम बर्वस से मेरी माता बनाए जारे हो माता वही होती है जो बुत्र को अपने गल्प से जनम देती है पार पार माता माता कह कहकर मुझे ब्रह्म में डालने के अवसकता नहीं है गुरू मैं यहां माता का पुत्र बनने की कामना ले त्पयाशन में तुम्हें मेरा सद्ध रापकर्म तुम्हेरा से भागी गदाभी नहीं बनाऊगा तो तुम अपने शिश कंसा है नहीं दोगे ऐसे वापकरम में यहीं गुल शिश का साथ देने लगे तो जन्मजात प्रादी भी लजजत हो जाएंगे कि गुरू का कर्तवी होता है शिश्य को विजे मार पर आगे बढ़ाना उसे कुमारिक से रोकना तुम तो मुझी भी अपने साथ इस पाफ की खाई में गसीता चाहते हो ऐसा सरवता नहीं होगा जगंदर यह सरवता नहीं होगा तो फिर वो आवश्य होगा क्या होगा तो मैं देट दरू के पद और भरों से वंचित कर दूंगा और जगत के समस्ता सुरू को बुला कर उंचे यह कहूंगा तो कि देट गुरू शुक्रा चाहरे देट शक्रू बन चुके हैं इसलिए उनकी आग्याना मान कर उनका भैश्कार करो यह देदाओं के पक्ष में सोचने औ अबना पालिक मिता दया मैं उस्कुरू के सथ नीमुआ। जो तुम आङbin से प्लडर करेंगों आफिन हैามें उस्कुरू के साथ जिसने तुम्हें शस्त्र शास्त्र मिद्या में बना दिया। तो मेरी इच्छा भी तुम्हें अपना गुरू बनाई रखने की नहीं होगी जलंधर अपने गुरू से प्रतिशोद लेने को ही क्या तुम समस्त असुरजाती को गुरूभीन करतोगे औरू हीं होकर असरजाति मिंट नहीं जाएगी मिठ जाने दो मिठ जाने दो समस्ता सारजाति को पर महाबली जरंदर अपने इच्छा नहीं मिठा सकता है राए मोजे बड़े लिए तो मेरा साथ भी देना होगा कोई उपाई नहीं है जरण दर शिश्य के समुख गुरू ने सत्य को स्विकार कर लिया यह तो जगत में का नोखी बात हो गई गुरू अब मैं चलता हूं अपने अभ्यान पर हाँ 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 यह आप ले अधर्य किस धर्म सरकर में डाव दिया शुशिकर तुम्हारी इस दीर गुमस्कान का क्या कारण है देवी इसलिए तेरा प्रसन होना स्वभाविक है स्वामी हमारी समाधी का तुम्हारी प्रसंता से क्या संबंध है देवी स्वामी आज आपकी समाधिस्तना होने के कारण है आपको अवकाश है समय है इसलिए मैं आपसे कुछ अपने मन की बात कह सेकोगी कहो क्या कहना चाहती है य मुक्ष्मी देवी और श्री हरी विश्मु जनंदर के अतिति बन चुकने के बाद अब देवताओं की शुक चिन तक रहेंगे या नहीं नहीं तो यह भी जिल्लू पहलाच निवास निपारोती अब तुन्हें जनंदर के महन में भारानी बनकर रहना होगा मैं इस समय यहां यहीं प्रस्ताव लेकर आया हूँ अरे दुष्ट राहू श्री हरी विश्मु के सुदर्शन चक्र से कट कर भी तुने पापा चार और अना चार त्यागा नहीं अब क्या तु हमारे ग्रोज से भस महोने यहां आया है पहले मैं इसी ध्या से ध्याभीत हुआ था किन्तु फिर ध्यान आया है मैं अंध्रित पीकर आमर हो चुका हूँ इच्छा करने पर भी आप मेरा कुछ भी अहित नहीं कर पाएंगे पुछ पर क्लोज करना ज्यार्थ होगा महादेल है तो केवन पहाबली जनंधर का संदेश प्रस्ताव लेकर यहां आया हूँ और सुन्दड़ी पार्वती तुम भी सुनों इस हीम शीतर के राश्ट से तेत्यरा जलंधर का राजभ्रवन कहीं अधिक सुख्मई है जहां आप तेत्यों के संब्रागी बन कर रहेंगे जलंधर का ये घ्रिनित प्रस्ताव है अमारे सामने रख कर तुमने हमारे क्रोध को जाग्रित कर दिया है राहू अब जाकर तुष्ट जलंधर से कहना कि ये विचारत ध्याग दे अन्यथा हमारे क्रोध का भाजन बनेगा जिसका परिनाम महा भ्यंकर होगा और वो होगा केवल जलंधर का अन्य ये तो समय बताएगा मादेव कि किस का अन्यथा होगा अगर तो सम्राट जलंधर की ये असुरा दीपती जलंधर की ये अशूर समराद जलंधर की महाबली जलंधर की महाबली मेरी रक्षा करो महाबली तूने तो अम्रिद को भी वेश कर दिया अम्रिद पीने परभी घर्ति से ढर्कर काईरों के बादी चितकार करता है जिस जलंधर के समोकाते हुए भैव मिं भैवित होता है उसके एक समोकातर तुबाई से भैवित क्यों हो रहा है लहू हमारे सामने आने से पहले ये पर और परंदु समत्र में कराया करो हमारे रच्च में शिव और उसका ख्रोद रवेश नहीं कर सकता है अब कहो क्या समचार लाए हूँ महावली मैंने जब आपका प्रस्ताव वहां सुनाया तो शिव पार्वती दोनों ने सुनकर रुद्र रूप दिखाया और आपके प्रस्ताव को ठुकराकर तो धागनी मेरे पीछे छोड़ दी मेरा विचार है कि वाप पार्वती को पाने का विचार ही त्याग दें हम क्या एक भैवेत और कायर के विचार से कायरे करेंगे तुर बुद्धी विचार तो बल्वान का माना जाता है कायर का नहीं हमें मंत्रणा देने की दृष्टता तो स्वयम गुरु शुक्राचायरे भी नहीं करते तुने इतना साहस कैसे जुड़ा लिया कि हमें विचार पर वि विचार नहीं करता वो अनाचार पापाचार और अत्याचार करने लगता है अपने शब्दों को विराम लगार नहीं तौँ कहूंगा अवश्य कहूंगा विचार नस्तोंने से उधी भ्रस्थ होती है जैसा कि मेरे साथ हुआ अब आप दिभी यही गती होगी अब और अध अब करने की तैयारी करो जैसे आपकी आज्या महावली और गुरु शुक्रचारे से जाकर वहों कि हमारे इस कहलाश विजय अप्यान में तुरंत संबरित हो आपकी आगे का पालन होगा महावली क्या गुरु शुक्रचारे की मति इस सीमा तक भ्रेश्ट हो गई है कि उन्होंने अपने जनक शिप पर आक्मन करने के लिए जलंदर को परामश्च दे डाला उसका हंकार उसके विवेक पर चड़ बैठता है और फिर वो उचित और अनुचित के ज्ञान और अंतर से दूर निकल कर यहीं सोचता है कि जो कुछ कर रहा है ठीक ही कर रहा है एक ऐसी ही गती जलंदर के अर्थात अर्थ शिपकूपसे न तो शुक्रह चारे बस सकेंगे और नाहीं जलंदर यह सथ्य है कि शिवकूप से मद्शकना असंभव है कि अपनी पत्नी ब्रिंदा के सथित्व के फलस्वदिए जलंदर अपार शक्ति-धारी है यदि अपार अपने शक्ति करे दूप्योग कर दूसरों के अदिकारों का हरन कर आतिक ऑर одну चिताच प्रशाबम से बस्तू करना चाहिए है तो क्या उसकी आपार्ख शक्ति शीर नहीं हो जाते क्या वो नहीतिक और चहριत्रिक रूप से दुरॅप नहीं हो जाते हैं हाँ देवराच ऐसा शक्ति शालेवी ऐसी स्थिति में दुर्बल हो जाता है इसका अनुभव स्वयम आपको भी तो है आप मुझे लच्छित कर रहे हैं गुदेव सत्य की स्वीकृति में लज्जा कैसे सत्य स्थान अवश्य बदलता है किन्त स्वयम कभी नहीं बदलता और यह सत्य जगत के हर एक प्राणी पर धटित होता है मैं तुम जलंदर अच्वान ये कोई भी है जब अपनी शक्ति का दुरुप्योग करके दूसरे के लिए कश्ट का कारण बनते हैं तो यही कश्ट देन परमस्वयम कश्ट में आजाते हैं देखना यही गति जलंधर की भी होगे मेरे भीया जलंधर में कार्य तो अनुचित ही किया है क्या भूलेना तुसे ख्रमा कर देंगे अथ्वा दन देंगे देवी लक्ष्मी अब क्या होगा प्रभू जो भी होगा उधी की रजना के अन दोट से भस्म कर देंगे तुम क्या चाहती हो वो तुमारा भाई है इसलिए भगवान शिफ के अलाश पर उसका स्वागत करते हुए पारवती को सहर्षो से सौंपते और उससे कहें कि पारवती मैं तुम्हें सौंपता हूँ भस्म मैं किसी और को कर दूँगा क्योंकि क्यों डूबी हो शोक में अपने उस महापात की भाई के लिए जिसे ना तो बहन बहनोई की लाज है और नहीं महाशक्ती का मान सम्मान धरती के प्राणी इसी कारण वश्त दुखी है जगत में इसलिए तो आशांती है मानव का चरित्र इसी कारण से उपर नहीं उठ पा र सबस्ट है कि तुम्हारे और जलंदर के विशे में कह रहा हूं जब एक भाई किसी की पतनी पर कुर्दिष्टी डालता है तो बहन को दुखी होने की क्या वश्कता है उसे तो क्रोधित होना चाहिए उसे विधाता से प्रार्थना करनी चाहिए कि उस महापापी को धरती से उठाले जदी ऐसा हो तो पापी पाप करने में संकोच करेगा किन्तु ऐसा होता नहीं जब ऐसा नहीं होता तो किसी की बहन पत्नी और पुत्री पर कूदिष्टी डालने वाला अपने बहन और संबंधी के मौन को अपने कुकर्म की सहनती मान कर प्रोधसाहित होता है और आ एक चरित्रहीन भाई के हित्म में तुम कई बार नहीं नहीं बोल चुकी हो। किन्तु जगदंबा पारवती के प्रती, मर्यादा हींता का आचरण करने पर भी तुमने उसका विरोध करते हुए भी एक बार भी नहीं नहीं कहा। तुमने जलंधर को एक बार भी रोका टोका नहीं कि माता के समान पूझ पारवती के प्रती और पवित्र विचार न करे। वेकुकर्मी को कष्ट के कठोर कुठारे में धकेल रहे हैं। क्या हम सब को ये आचरण शुभा देता है। नारायन नारायन ऐसा करना तो प्रिध्वी के प्राणियों को भी शुभा नहीं देता श्रीहरी किन्तु मनुष्य का तो सभाव ही बन गया है। नारायन अब तुम के स्वभाव की बात करने लगे। मनुष्य स्वभाव की बात कर रहा हूं मैं माता मनुष्य स्वभाव की बात कर रहा हूं। इन दिनों धर्ती वालों ने जो आय सो प्रसंद जाय की नीकी अपना रखी अर्थात कोई किसी को दुषकर्म करने से रोकता नहीं क्यों सब ही दुषकर्मी है एक दुषकर्मी दूसरे दुषकर्मी को दुषकर्म करने से क्यों रोखेंगा नाराज, नाराज क्या धरती पर एक भी सत्कर में शेष नहीं रहा। नहीं नहीं इतना निराश होने की आवश्चक्ता नहीं शेष है किन्सों करोडो में एक, जिसकी पुकार दूर तक नहीं जाती इसलिए कोई कुछ भी करता है, उसे कोई कुछ नहीं बूलता इसलिए धर्ती पर अत्या चार और अनाचार बढ़ रहे नारद तुम्हारे आने से विशय परिवर्तन हो गया है तो मैं फिर चला जाता हूँ विशय वर्तन में आ जाएगा वैसे मेरा विचार है कि महाबली जलंधर के विशय में चर्चा हो रही थी हाँ नारद देव लक्ष्मी इसलिए चिंदित है कि कहीं भगवान भोलेना जलंधर को भस्म ना कर दें कदापी नहीं अपने ही तेज से उपन महाबली जलंधर को मैं कभी भस्म नहीं करेंगे नारद की बात पर शंका ना करो देवी जलंधर कितनी भी नीचता का प्रदशन करें किन्तु भोलेनाथ अपनी गरिमा के अनुरूप ही कारेंगे हाँ दोनों की युद्ध का रूप क्या होगा ये तो समय ही बताएगा नारायर नारायर हुई चैर क्या क्या हुई्ध करदा चैर Cित करदा चैर करदा क्या कर चैर क्या कर चैर करदा चैर को प्री ये कर र द्यूमenn कि कैलाश पर पहुंचने से पूर भी इन्हें नश्ट कर दें जलंधर को कैलाश तक पहुंचने दो उसकी द्रिश्टता का धंड उसे अवश्य मिलेगा का झाल तक ठाव कि लां ये धो है कि येечь जल्षता मैं कि येए कि एืर जलंधर कि येए कि युद्ध से बचना चाहता है तो बारवती मुझे सौंप दे सौंप दे मुझे बारवती कि आप मौन क्यों है स्वामी शुक्राचार्य तुमने हमारी ही अराधना करके महामृती जय मंत्र की सिध्य प्राप की है हमारे उस्वर्दान और उपकार का कई यही प्रद्य उंतर है दैत गुरु होने के कारण मैं विवश्च और असाय हो गया हूं महादेव साउधान शुक्राचार्य यदि तुमने इसी समय इस दुष्ट का साथ नहीं त्यागा तो मैं तुम्हारी सारी सिध्यां इसी समय देश्ट कर दूंगी ऐसा ने करे माती ऐसा ने करें करें देट्यों के गुरू महाव अली जरंदर तुम्हारे साथ है फिर भी सुकर पत्ते की तरह कापने हो तुम गुरू का इस भाती भाइबित होकर अपने निर्भाई शिश्य को अपमानित करना के शोभा देता है नहीं नहीं पर मैं के वरी महादेव आज तक कभी ऐसा न जादा पार्वती भी मेरी सुद्यों को नश्ट नहीं कर से थी पाहदेव मैं दैति गुरू इसलिए जलंदर का साथ देना मेरा अभीष्ट है हाँ गुरुदेव अपने सीमा में आते ही तुम्हारे शरीर का कमपन थम दिया है शांति आ गया तुम में तुम भी कुछ कम शक्ति शाली नहीं हो जलंधर आक्रमन करके अपनी मनों कामना पूर्ण करो हाँ हाँ पारवती ने मेरा मन भोल लिया है अब इसे ब्राप करके ही मेरे मन पर शांति बढ़ने तुमने जलंधर की पुद्धी भरष्ट करके हमारे कोप को जागरत किया है शुक्रचार अब तुम इसके दुश्मने नाम से बच नहीं सकते हैं कि पहला है! झाल बहतो! कि पहला है! प्रता है! झाल बहतो! झाल बहतो! हुआ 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 कपच思स मनरी परसमी करें परसमी कर्या है ल哇 अव्त वो कि other यह थैसंग कर दो ने, कर सो आपी जाम. कि देट्ट गुरु आपकी ये दुर्दश्या कैसे दुष्टों का साथ देने का परणाम तो कश्टों भी होता समतु देव मैंने दुष्ट जगंदर का साथ दिया तो परणाम भी मुझे ही भोगना होगा कोई दूसरा तो नहीं भोगेगा अच्छा हुआ भगवान शिव ने दया करके मुझे जलंदर से दूर कर दिया अने था शुवकोप से तुम्हें नश्टी हो जाता है ये शिव शंकर आपका युपकार में कभी नहीं बोलोगा कभी नहीं शुक्रा जाए अभी आप कुशल हैं आप अपने आश्रम लोट है अ उसन्द्री मेरे समीब अब कर सुखिय को इस भवतारी से भला तुम्हें वह वो सुख का अपलात होगा तुम्हें तुम्हें दे सकता हूँ आव मेरे समी पाओ साबधान जलंदर वीर्भात्र है परवतिक पर कुद्रिष्टी डालने वाले इस जलंदर को समाप्त करदो को विटना वाल थालने वालन, कि अ कि अालने शल्दी वेट sorry तेच में प्रूप रहीं आपura है कर दो. कर दो. यह चिता भरी, अपने वील भगर की गचा देख रीना तुने, यह दि तुछ में साहस है, तो स्वेम्मा को युद्दद कर मुझे, आजा, शुष्जलन दार कर दो कारне स्प 다ग कारवल लग एकारक को कि रहाइग। कि रहाइग रखसे पारक को कर दो कर दो माशा भगवान शीव और जनंधर का युद्ध और जुद्ध हो गया है ना जाने क्या परिनाम होगा परिनाम हुमारे पक्ष्मे ही होगा मैंदी मेरे स्वानी इस तुष्ट को शीदी समाप कर देंगी परिनाम हुआ है युद्ध अब समाप्त हो चुका है जलंधर भी भाग गया है अब तुम जाओ हम एकांट चाहते हैं स्वामी क्या हुआ आप पीछे क्यों हट गए देवी हम तुम्हें नहीं चुएंगे तुम्ही हमारा हाथ धाम कर हमें एकांट में ले चलो आज से पहले तो आपने ऐसा व्यवार नहीं किया था स्वामी आज आपको क्या हो गया है कुछ भी तो नहीं आओ हमें अपने हृदे से लगालो आओ सुन्दरी आओ भी सुन्दरी आओ सुन्दरी सुन्दरी मॉयावी दुष्ट जलंधर अब तेरे जीवन की श्वा से समाथ हो जुकी है तू अब जीवित नहीं रह सकेगा शुरी हरी यह कैसी शिवलिला आरंभ हो रही है नारद लीला तो ऐसी और वैसी ही होती है और फिर शिवलिला वो कब और कहां से आरंभ होकर कब और कहां समाप्त होगी इस विश्य में कुछ भी नहीं कहा जा सकता क्योंकि उनकी लेला अभी गतिमान है दरतवी तक नहीं पहुंची है जब पहुंचेगी तब सुखत परिणाम लेकर हें पहुंचेगी अता हम सब को उसके प्रतिक्षा करनी होगी रशी हरी मिष्नु पाल जिस्ञु जिस्ञु पाल जिस्ञु तेज्ञु आप शीग्रे कैलाश भावन पर बढ़ा लेक परक्तेशी हरी मैंता पारवतिया को बुदा रही है लगता है कुछ अनुत धदक गया है अम तुरंत महां पहुची रहे है ओुरंत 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 महां पहुची रहे है कंडर्षी इसे हुआ झाओ ओम नमाश्षिवाया नमाश्षिवाया नमाश्षिवाया